थल्द दन लुप दन वाद धने वाद हमें रखशाजी हम आने सपे दृंचा हालेलोहिया हालेलोहिया प्रभूश मुशी कैसे आपने अधकनता नुगरभ Ce हमें हर प्रकारसे चंग आरी Hem आपका धन्यवाद करते हैं, श्वागत करते हैं सिर्फ भाईयों और बहनों का, हमारी भजन सवा में, प्रात्ना सवा में, हम प्रात्ना करेंगे भजन सेंटा 41, रोगी वेक्ति की प्रात्ना, क्या ही धन्य है वह जो कंगाल की सुधी रखता है, विपत्ति के दिन यहवा उस की रख्चा करके उसको जिवित रखेगा, और वह प्रित्वी पर भाग एवान होगा, तो उसको शक्त्रों की इक्षा पर न चोब, जब व्यादे के मारे सया पपड़ा हो, तब यहवा उसे समालेगा, तो रोग में उसके पूरे बिच्छोने को लटकर ठीक करेगा, मैंने कहा, हे हवा, मुझ पर अनुगरा कर, मुझ को च्छंगा कर, क्योंकि मैंने तेरे विरुद पाप किया, मेरे सत्रू यह करकर, मेरे बुराई करते हैं, वह कब मरेगा, और उसका नाम कब मिटेगा, जब वह मुझ से मिलने क्यों आता है, तब वह वेर्द बाते बगता है, ज वे मेरे ही बुरुद्धों कर मेरी हानी की कल्पना करते हैं, वे कहते हैं इसे तो कोई बुरा रोग लग गया, अब जो यह पड़ा है तो फिर कभी उठने का नहीं, मेरा परमित्र जिस पर मैं भरोसा रखता था, जो मेरी रोटी खाता था, उसने भी मेरे बुरुद्धलात उठाई है, परन्तु हे हवा, तो मुझ पर अनुगरा करके मुझ को उठा, कि मैं उनको बदला दू, मेरा सत्रू जो मुझ पर जैवन नहीं हो पाता, इससे मैंने जान दिया है कि तू मुझ से प्रसंद है, मुझे तो खराई में समालता, और सरोधा के लिए अपने सब मु कि स्थिर करता है, इस्राइल का परमेश्वर यहवा, आदी से अनंत काल तक धन्य है, आमीन, फिर आमीन, और आमीन